Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए क्या करना है, इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। वहाँ पर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। ऑलरेडी टेन के से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जाकर जुड़ जाना। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन को, काफ़ी इंटरेस्टिंग और उतना ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और जितने भी आर्टिकल मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा उनके रिगार्डिंग अगर यूपीएससी ने कोई प्रीवियस ईयर में सवाल पूछे हैं तो वो सवाल भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, ताकि हम लोग देख सकें कि हमारा जो एनालिसिस है वो बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहा है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा, कल शाम को करंट अफेयर का वीडियो अपलोड नहीं हो पाया था क्योंकि काफ़ी सारे हेल्थ इश्यूज हो रहे थे कल, जिसकी वजह से मॉर्निंग का वीडियो भी काफ़ी लेट हो गया था। तो उस चक्कर में मैं शाम वाला वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया था। तो कोई बात नहीं, कल के करंट अफेयर आपके छूटे नहीं है, पीपीटीज मेरे पास में रेडी हैं, एक एक करके एक एक करके इंक्लूड कर करके आगे वीडियोस में मैं कवर कर दूंगा, तो उसके लिए बिल्कुल भी परेशान ना होना, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज का सबसे पहला आर्टिकल बात करता है फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन के बारे में। इंपॉर्टेंट है, डाउन टू अर्थ ने इसके बारे में डिटेल से कवर किया है। हेल्थ टू हार्म करके इन्होंने एक रिपोर्ट के बारे में डिस्कशन किया है। कुछ रिसर्चर्स ने यह बताया कि जो फार्मा पोल्यूशन है ना, उस फार्मा पोल्यूशन को टैकल करने की आज के समय पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब ये फार्मा पोल्यूशन होता क्या है, देखो दवाइयाँ जब बन रही होती हैं ना, तो फैक्ट्रीज़ में जब बन रही होती है तो यहाँ से बहुत सारा पोल्यूशन भी निकल रहा होता है, जो वेस्ट वाटर है वो निकल रहा होता है, वो सब कहाँ पे जा रहा है, पानी के अंदर मिल रहा है, वो पानी का कहीं ना कहीं कंजम्पशन हम कर रहे हैं। तो ये जो पूरा साइकिल है ना वो चल रहा है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, ह्यूमन हेल्थ के ऊपर, एनिमल हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है इस फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन का। क्या क्या इंपैक्ट पड़ रहा है वो सारी चीज़ें डिटेल से डिस्कस करेंगे। इस आर्टिकल को आप लोग प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू पर्सपेक्टिव तीनों के पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर चल सकते हो। तो न्यूज़ क्या है मैंने आपको बता दिया, एक रिसर्च पेपर के अकॉर्डिंग बताया गया फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन के ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। आज के समय पर यह एक ऐसा इशू है जिसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा बुरा होने वाला है आने वाले समय में। इनफैक्ट रिपोर्ट ने यह बताया दुनिया भर में जितनी भी नदियां हैं ना, उसकी 43% यानी लगभग आधी नदियां जो हैं वो आज के समय पर गंदी हो चुकी हैं या फिर उनके अंदर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स देखने को मिलेंगे, यानी दवाइयाँ जब बन रही होती हैं उनके बहुत सारे केमिकल्स उन नदियों के अंदर पाए जा रहे हैं, उस पानी के अंदर पाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से एक बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। अब फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन होता क्या है, आओ थोड़ा सा इसको समझते हैं। देखो होता यहाँ पर यह है, दवाइयाँ जब बना रही होती हैं तो उसके लिए बड़े बड़े प्लांट्स लगे हुए होते हैं। तो जब फार्मास्यूटिकल प्लांट्स होते हैं ना, तो अक्सर यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब भी ये लोग एक तरीके से वेस्ट वहाँ पे जब बना सामान सामान बनने का जो भी कूड़ा करकट निकला, तो उस कूड़े करकट से बहुत सारा जो केमिकल है वो भी निकल रहा है। और आज के समय पर यह हो रहा है कि केमिकल्स को ज़्यादा छाना नहीं जा रहा है, क्योंकि केमिकल्स को रोक लिया जाता था, बट आज के समय पर वो केमिकल्स उन प्लांट्स के अंदर रुक नहीं रहा है, वो केमिकल्स बाहर आ रहा है, वो सब वहाँ से जो गंदा पानी निकल रहा है वो सब बाहर आ रहा है। अब वो जो वेस्ट वाटर बाहर निकल कर आ रहा है वो सब कहाँ जाएगा? वो हमारे समुद्र में मिल रहा है, झीलों में मिल रहा है, स्ट्रीम्स में मिल रहा है, नदियों में मिल रहा है। तो ये सब गंदा पानी जाकर इन सारी वाटर बॉडीज़ में मिल गया। अब क्या हो रहा है कि इन वाटर बॉडीज़ के अंदर जितनी भी एनिमल लाइफ है, एक्वाटिक लाइफ है, वो सब यहाँ पर बुरी तरह से अफेक्ट हो रही है। इफेक्ट क्या पड़ रहा है, इसका असर क्या हो रहा है, अब इसको समझेंगे। नंबर वन इफेक्ट यहाँ पे आप देखोगे, effects on fish and aquatic life, यानी कि मछलियों के ऊपर और साथ ही साथ में पानी के अंदर रहने वाले और भी जानवरों के ऊपर एक नेगेटिव इंपैक्ट हो रहा है। अब होता यहाँ पर यह है कि देखो दवाइयाँ अलग अलग तरीके से और अलग अलग प्रकार की बन रही हैं, अलग अलग रोगों की दवाइयाँ बनती हैं। तो इसमें मान सपोज यहाँ पर क्या है, जो बर्थ कंट्रोल पिल्स हैं, है ना, तो यहाँ पर जो बर्थ है ना उसको रोकने के लिए, बर्थ को कंट्रोल करने के लिए कुछ दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है। अब उन दवाइयों में होता क्या है, एस्ट्रोजन होता है। अब हुआ क्या, वो दवाइयाँ अगर पानी में जाती हैं, उनका केमिकल पानी में जाता है, या फिर जो पोस्ट मीनोपोजल हार्मोन ट्रीटमेंट्स होते हैं इनको लेकर यहाँ पर जो दवाइयाँ हैं, तो ये जो दवाइयाँ अगर पानी में जाती हैं ना, तो इनसे हो क्या रहा है कि जो पानी के अंदर फीमेल और मेल का, मछलियों का जो रेशियो है ना, वो कहीं ना कहीं ऑल्टर हो चुका है, बदल चुका है, और ये और ज़्यादा बदल सकता है आने वाले समय में। हो क्या रहा है, जो मेल मछलियाँ हैं ना, उनके अंदर फीमेल वाले इफेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं इन दवाइयों की वजह से। तो इतना बड़ा चेंज हो रहा है एनवायरनमेंट के अंदर इस फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन से। तो पहला इफेक्ट तो आपने ये पता होना चाहिए। दूसरा यहाँ पर क्या है, जहाँ पर हम लोग पानी को साफ़ करते हैं, जो हमारा सीवेज ट्रीटमेंट होता है, पानी की सफाई वहाँ पर की जाती है, तो उसके अंदर भी काफ़ी सारा डिसरप्शन है। होता यहाँ पर यह है कि काफ़ी सारी दवाइयाँ जब पानी में मिल जाती हैं ना, जब उसको पानी को साफ़ किया जा रहा होता है, ट्रीट किया जा रहा होता है, तब भी वो जो केमिकल्स हैं वो उस पानी के अंदर रह जाते हैं, जो कि आगे पास होते हैं, और फिर उसके बाद इंसान उस पानी को ड्रिंक करता है। देखो होता यहाँ पर यह है कि एक इफेक्ट पड़ता है ड्रिंकिंग वाटर के ऊपर। एक इंसान है, उसने यहाँ पर दवाइयाँ खाई, दवाइयाँ खाने के बाद में उस वेस्ट वाटर डिस्पोजल हुआ है ना, अब वो वेस्ट वाटर को ट्रीट किया गया, साफ़ किया गया, फिर वो वापस हमारे इकोसिस्टम में एंटर किया, वो ड्रिंकिंग वाटर बना। इस प्रकार से यहाँ पर ये साइकिल चलती रहती है। अगर यहाँ पे फार्मास्यूटिकल जो पोल्यूशन है ये भी ऐड हो जाएगा, ये बहुत ज़्यादा बढ़ने लगेगा, वाटर ट्रीटमेंट प्रॉपर नहीं हो पाएगा, तो पीने वाले पानी के अंदर भी क्या पहुँचेगा, ये आप कह सकते हो केमिकल्स पहुँचेंगे, जो कि हमारे ह्यूमन हेल्थ के लिए और साथ ही साथ में एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित होंगे। बात क्लियर हो गई।
फिर उसके बाद में यहाँ पर क्या बताया गया कि आप देखोगे ना कि बहुत सारी जो म्यूनिसिपल सीवेज ट्रीटमेंट फैसिलिटीज़ है जहाँ पर पानी को छान कर साफ़ किया जा रहा है, फिर उसके बाद में घर तक पानी पहुँच रहा है, वहाँ पे फार्मास्यूटिकल कंपाउंड्स को रिमूव ही नहीं किया जा रहा। वहाँ पे ये जो केमिकल्स आ रहे हैं दवाइयों के वो रिमूव ही नहीं हो पा रहे हैं। ये यहाँ पे प्रॉब्लम्स नजर आ रही है। इतनी अच्छी फैसिलिटीज़ ही नहीं है कि वो यहाँ पर प्रॉब्लम, वो जो केमिकल्स है वो रिमूव हो पाएँ। इसकी वजह से सीरियस हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं लोगों के अंदर। तो ये तो मैंने आपको बताया कुछ इफेक्ट्स। उसके बाद आप देखोगे कहीं ना कहीं बहुत सारे लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स पड़ रहे हैं हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर। बहुत सारे जो ये फार्मास्यूटिकल कंपाउंड्स हैं ये लंबे समय तक एनवायरनमेंट के अंदर रहते हैं, पानी के अंदर पड़े रहते हैं, तो इससे ऑब्वियस सी बात है एक डिजास्ट्रस इफेक्ट पड़ता है पानी के अंदर रहने वाले जानवरों का, धरती के ऊपर रहने वाले बाकी इंसानों का, सभी के ऊपर एक इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आ रहा है। अब इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, यानी कि इसका उपाय क्या होगा? तो करना क्या होगा, पहली बात तो आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा पब्लिक एजुकेशन के अंदर में, लोगों को बताना होगा इस चीज़ के बारे में कि भैया जो भी आप दवाई का इस्तेमाल कर रहे हो, आप जो फेंक रहे हो, तो उसका एक प्रॉपर डिस्पोजल कर सको, है ना, प्रॉपर यहाँ पर उसको डिस्पोजल किया जा सके, या फिर आप टेक बैक प्रोग्राम्स को ज्वाइन कर सकते हो, या फिर जो कंपनीज हैं उनको टेक बैक प्रोग्राम स्टार्ट करने चाहिए। दवाइयाँ ख़राब हो गई हैं, आप कंपनी जो है वो लेकर जाए, आप फेंको ना उसको। तो इससे यहाँ पर क्या होगा, उसको सेफली यहाँ पर डिस्पोज कर दिया जाएगा। सेफ तरीके से यहाँ पे अगर काम किया जाएगा तो इसके उसका इफेक्ट एनवायरनमेंट के ऊपर नहीं पड़ेगा। दूसरा सोल्यूशन क्या हो सकता है, हमारे पास में जो रेगुलेशंस है, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो और ज़्यादा कड़े होने चाहिए, ठीक है ना, जिससे यहाँ पर हम लोग क्या कर सकें, जो मेडिसिन आज के समय पर हॉस्पिटल के अंदर फालतू की बह रही है, फालतू का यहाँ पर एक ओवरफ्लो देखने को मिल रहा है नर्सिंग होम्स के अंदर में, दूसरे हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशंस के अंदर में, उसको थोड़ा सा लिमिट किया जा सके, है ना। इसके उसको लेकर हमारे पास में कुछ टफर रेगुलेशंस होने चाहिए, क्योंकि जितनी ज़्यादा मेडिसिन मार्केट में ओवरफ्लो करेगी उतना ही ज़्यादा यहाँ पर ये जो फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन है वो यहाँ पे नज़र आएगा। बात क्लियर हो गई। उसके बाद में हमने एक और काम करना है, वो है एडिशनल रिसर्च। अभी इसके ऊपर रिसर्च करना बाकी है कि जो फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन है इसको हम कैसे टैकल कर सकते हैं, प्लस इसका जो इम्पैक्ट पड़ रहा है ह्यूमन इफेक्ट्स के ऊपर वो और कितना बुरा हो सकता है, प्लस हम इस इफेक्ट्स को कैसे रोक सकते हैं। तो बहुत सारी एडिशनल रिसर्च भी यहाँ पर करनी बाकी है, ठीक है ना। फिर एक और बात यहाँ पर ये बोली गई है कि कोई भी बल्क में दवाइयों को परचेज ना करे। एक बार में खरीद नहीं लेते हैं दस दस गोलियाँ इस चीज़ की, पंद्रह पंद्रह गोलियाँ, और वो दवाइयाँ घर के अंदर पड़ी रहती हैं बहुत लंबे समय तक, फिर वो एक्सपायर हो गई, उसको फेंक दिया गया। तो क्या हो गया है कि हमने फेंक दिया, वो ट्रैशिंग में चला गया, तो कहीं ना कहीं ये डायरेक्टली प्रॉब्लम डालती हैं। तो हमने यहाँ पर फेंक दिया, तो इससे यहाँ पर क्या होता है, वो सारी दवाइयाँ, उनका जो केमिकल्स है वो हमारे एनवायरनमेंट में पहुँचा, वो कहीं ना कहीं बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे पैदा करेगा। बात क्लियर हुई।
अब उसके बाद में ये तो हमने सोल्यूशन डिस्कस कर लिया। अब आप सोच रहे होंगे कि सर फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, इंडिया के अंदर इतनी बड़ी प्रॉब्लम बनता जा रहा है, तो इसके पीछे का कारण क्या है? कारण है हमारा फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन का स्टेटस। इंडिया के अंदर ये स्टेटस क्या है, हम कहाँ पर स्टैंड करते हैं फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन के मामले में, इसको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। सबसे पहली बात, इस पर्टिकुलर सेक्टर में दुनिया के थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर माने जाते हैं हम, यानी इंडिया दुनिया का तीसरा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फार्मास्यूटिकल्स का, जिसमें हो क्या रहा है, हम लोगों के पास में लगभग तीन हज़ार से ज़्यादा दवाइयों की कंपनियां हैं, दस हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आपको देखने को मिलेंगे जहां पर दवाइयाँ बन रही हैं। तो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्शन अपने आप में एक बहुत बड़ा पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री है हमारे इंडिया के अंदर में, ठीक है ना, ये बात क्लियर हो गई। तीसरा सबसे बड़ा प्रोड्यू लार्जेस्ट प्रोड्यूसर आप कह सकते हो, इंडिया जो है वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फार्मास्यूटिकल का, दवाइयों के प्रोडक्शन के मामले में हम बहुत आगे हैं, इस वजह से पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। इस वजह से यहाँ पर आप देखोगे इंडिया के अंदर अगर स्पेसिफिकली बात करें तो हैदराबाद शहर जाना जाता है bulk drug capital of India के नाम से। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा दवाइयों का उत्पादन यहीं पर हो रहा है। यहीं पर आपको 800 से ज़्यादा फार्मा बायोटेक यूनिट्स देखने को मिल जाती हैं। और एक सर्वे हुआ था, उस सर्वे के अकॉर्डिंग बताया गया कि जो लोकल लोग हैं ना वहाँ पे, वो आर्ग्यू इस बात का कर रहे हैं कि वहाँ पे जो हैदराबाद के अंदर जहाँ जहाँ पर ये फार्मा यूनिट्स पाई जा रही हैं, उसके आसपास का जो पानी है ना, जो ग्राउंड वाटर है, वो पूरी तरह से गंदा हो चुका है इन केमिकल से। इस प्रकार से यहाँ पे लोगों की कंप्लेंट्स भी निकल कर आ रही हैं। बात क्लियर हो गई। फिर उसके बाद में एक और इशू निकल कर आता है, वो है मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस इन्फेक्शन। एक अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि लगभग साठ हज़ार से ज़्यादा जो बच्चे पैदा हो रहे हैं ना इंडिया के अंदर में, मतलब बच्चे तो बहुत सारे पैदा हो रहे हैं, लेकिन उसमें से साठ हज़ार के आसपास जो बच्चे हैं उनकी मृत्यु हो रही है हर साल। हर साल इतने बच्चों की मृत्यु हो रही है। क्यों? क्योंकि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस इन्फेक्शन उनकी जान ले रहा है। अब देखो होता है यहाँ पर यह है कि जो फार्मास्यूटिकल वाटर पोल्यूशन है, जैसे दवाइयाँ पानी के अंदर गई, इनका केमिकल्स पानी में पहुँचा, तो इससे यहाँ पर कभी-कभी जो एंटीबायोटिक्स होती हैं, आपको पता होगा बुखार हुआ, ये सारी चीज़ें हुई, तो हम लोग एंटीबायोटिक्स का ज़्यादा कंजम्पशन करते हैं, तो एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये एंटी माइक्रोबियल और एंटीबायोटिक ड्रग जो है ना, ये पानी के अंदर मिल गई। अब ये बॉडी के अंदर जब जाती हैं तो ये बॉडी के अंदर बैक्टीरिया को मारने का काम करती हैं, लेकिन अगर एक हद से ज़्यादा बॉडी के अंदर एंटीबायोटिक पहुंच जाए, एंटी माइक्रोबियल दवाइयाँ पहुंच जाएं, तो कहीं ना कहीं बॉडी के अंदर क्या हो जाता है, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस इन्फेक्शन, या इसको हम लोग एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के नाम से भी जानते हैं कि मतलब एक टाइम ऐसा आता है कि ये दवाइयाँ ज़्यादा जाने के बाद में एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही होती हैं बॉडी के अंदर में। बात क्लियर हुई? तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग अलग अलग नाम से भी जानते हैं, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के नाम से भी जानते हैं कि बॉडी के अंदर इतना सारा एंटी माइक्रोब चला गया, एंटी माइक्रोबियल बॉडी ये जो दवाइयाँ हैं वो चली गई हैं कि अब बॉडी के अंदर जो बैक्टीरिया है ना वो और ज़्यादा मजबूत हो रहा है इन दवाइयों को लेकर, अब वो बैक्टीरिया मर नहीं रहा है।
बात क्लियर हो गई। अब इस फार्मास्यूटिकल पोल्यूशन को टैकल करने के लिए बहुत सारे अलग अलग इनिशिएटिव्स जो कि यहाँ पे गवर्नमेंट ने स्टार्ट कर रखे हैं, जैसे national action plan for anti microbial resistance 2017। इस प्लान को चलाया गया था ताकि ये जो प्रॉब्लम है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस वाली, इसको हम लोग रोक सकें, ठीक है ना। फिर उसके बाद में जो एंटीबायोटिक्स आज के समय पर इंडस्ट्री से निकल रहा है, जो वेस्ट की कैटेगरी में, उसको हम लोग रोक सकें, इसमें ये टारगेट था। फिर जीरो लिक्विड डिस्चार्ज पॉलिसी को स्टार्ट किया गया। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, जिसको हम लोग सीपीसीबी के नाम से भी जानते हैं, इन्होंने कुछ गाइडलाइंस को जारी किया अलग अलग फार्मा इंडस्ट्रीज़ के लिए ताकि वो क्या कर सकें, जीरो लिक्विड डिस्चार्ज पर आ सकें। लगभग 220 जो बड़ी बड़ी दवाइयों को बनाने वाली कंपनियां हैं ना, इनमें से छियासी कंपनी आपको देखने को मिलती हैं हैदराबाद के अंदर। यहाँ पर जीरो लिक्विड डिस्चार्ज फैसिलिटीज़ आ चुका है, यानी कि जो भी लिक्विड निकल रहा है वो यहाँ पर बिल्कुल भी ना निकले और उसको यहाँ पर लिमिट कर लिया जाए। और अगर बहुत सारा जो लिक्विड, बहुत सारा वेस्ट यहाँ से निकल भी रहा है, उसको रिसाइकिल कर लिया जाए। तो ये टारगेट्स आज के समय पर हम लोग लेकर चल रहे हैं। फिर एक टारगेट है, एक और इनिशिएटिव है, वो है कंटिन्यूस मॉनिटरिंग ऑफ एफ्लुएंट्स का। तो जो ministry of environment forest and climate change, इसको हम लोग एम ओ ई एफ सी सी के नाम से भी जानते हैं, तो इन्होंने यहाँ पर इस चीज़ का अनाउंसमेंट भी किया है। जो इंडस्ट्रीज़ हैं ना, उनको क्या करना चाहिए कि कुछ ना कुछ जो डिवाइसेस हैं उनको इंस्टॉल करके रखने चाहिए ताकि वो डिवाइसेस क्या कर सकें, इस गंदे पानी को लगातार मॉनिटर कर सकें, देख सकें हाँ कितना पानी जनरेट हो रहा है, ये कितना नुकसानदायक है, ताकि हम उसको लेकर तुरंत ही कोई ना कोई कदम उठा सकें। तो ये सारे इनिशिएटिव्स आज के समय पर उठाए जा रहे हैं। अब जितना भी डिस्कशन किया है उसके बेसिस पर एक सवाल देखेंगे। यूपीएससी ने साल 2019 में एक सवाल पूछा था। सवाल क्या है, which of the following are the reasons for the occurrence of multi drug resistance in microbial pathogens in India. तो यहाँ पे बॉडी के अंदर जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होता है ना, उसके पीछे का कारण क्या है ये आपने बताना है। बहुत सिंपल सा सवाल है, 2019 में पूछा गया था। ये आपको चार स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला बोलता है genetic predisposition of some people, दूसरा take incorrect doses of antibiotics to cure disease, option number three, sorry statement number three using antibiotics in livestock farming, या फिर statement number four multiple chronic disease in some people. तो आपको यहाँ पर इन चारों स्टेटमेंट में से सही स्टेटमेंट को चुनना है। ऑप्शन ए बोलता है one and two, option B two and three only, option C one three and four only, या फिर option D two three and four only. वैसे अगर हम इन ऑप्शंस को देखें तो ये चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी ही बता चुका हूँ कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है क्या आखिर। ये बेसिकली कैटेगरी तब बनती है जब बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स बढ़ जाता है, इसका कंजम्पशन आप बढ़ा लेते हो या फिर सही तरीके से नहीं ले रहे हो, जिसकी वजह से बॉडी के अंदर जो बैक्टीरिया वगैरह है ना वो और ज़्यादा मजबूत हो रहा है। ये एंटीबायोटिक लेने के बाद तो वो ख़त्म होना चाहिए था, बट अब वो यहाँ पर बैक्टीरिया ख़त्म नहीं हो रहा, वो और ज़्यादा मजबूत होता हुआ नजर आ रहा है। तो उस कैटेगरी में इंसान के लिए बहुत ज़्यादा घातक ये साबित होता है।
अब देखो बात यह आती है कि दूसरा स्टेटमेंट देखो, taking incorrect doses of antibiotics, ठीक है ना, जो एंटीबायोटिक है उसका इनकरेक्ट तरीके से यूज़ करना अपनी बीमारी को ठीक करने के लिए, तो पहली चीज़ तो यह है, ये सही है। दूसरा, एंटीबायोटिक्स का हम इस्तेमाल करते हैं लाइव स्टॉक फार्मिंग के अंदर में, यानी गाय भैंस जो है ना, इनके अंदर भी एंटीबायोटिक्स का जब ये बीमार पड़ती है तो उनको भी बहुत सारे एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं, जिससे इनके अंदर भी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस वाली बीमारी बन जाती है। इसकी वजह से काफ़ी सारी गाय भैंसों की मृत्यु भी होती है। तो ऑप्शन नंबर टू और थ्री जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। बात क्लियर हो गई। तो ऐसे सवाल भी बन जाते हैं। नेक्स्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बात की जा रही है bills to modify the scheduled tribes list. अब हम लोग यहाँ पर पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से डिस्कशन करेंगे, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर एक बिल है जिसको चेंज करने के बारे में चर्चा की जा रही है, कुछ चेंजेस करने के बारे में चर्चा की जा रही है। वो क्या है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। सोर्स आप देख सकते हो, द हिंदू के अंदर इसके बारे में मेंशन किया गया है। Centre introduces bills to modify scheduled tribe list in four states. तो हमारी केंद्र सरकार ने अभी एक बिल को इंट्रोड्यूस किया है, किस लिए? ताकि हम शेड्यूल्ड ट्राइब लिस्ट को मॉडिफाई कर सकें चार राज्यों के अंदर में। तो मॉडिफिकेशन कैसे होता है, कैसे यहाँ पर किसी को शेड्यूल्ड ट्राइब्स घोषित किया जाता है, वो सारी बातें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो न्यूज़ में आपको समझ में आ गया, चार बिल, सॉरी यहाँ पे बिल को इंट्रोड्यूस किया गया, वहाँ पे मांग ये की गई है कि चार राज्यों के अंदर कि उस बिल के अंदर कुछ चेंजेस करे जाएं और शेड्यूल्ड ट्राइब्स को ऐड किया जाए। तो चार राज्य कौन कौन से हैं? तमिलनाडु, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़। यहाँ के यहाँ पर आप कह सकते हो इन चारों स्टेट्स को लेकर ये जो बिल है वो अभी इंट्रोड्यूस किया गया लोकसभा के अंदर। यहाँ पे बोला गया कि जो हमारे पास में शेड्यूल्ड ट्राइब को लेकर पुराना वाला एक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन शेड्यूल्ड ट्राइब ऑर्डर 1950, इसके अंदर कुछ चेंजेस कर कर हम लोग यहाँ पर क्या करें कि अभी इन राज्यों से बहुत सारी अलग अलग शेड्यूल्ड ट्राइब्स बिलोंग करती हैं, मतलब अलग अलग ट्राइब्स आती हैं, उनकी मांग है कि हमें भी शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट में डाल दिया जाए ताकि शेड्यूल्ड ट्राइब के जो बेनिफिट्स है वो उन लोगों को मिल पाएँ। तो इस बिल को जो इंट्रोड्यूस किया गया है ना, इस बिल की मांग क्या है? इस बिल की मांग है कि तमिलनाडु के अंदर जो नारी कोरोवन और कुरुविकरन हिल ट्राइब्स हैं, ये दो अलग अलग प्रकार की जो ट्राइबल कम्युनिटी पाई जाती हैं, इनको शेड्यूल्ड ट्राइब लिस्ट के अंदर ऐड कर दिया जाए। ये बेसिकली इस बिल की मांग है। और इस चीज़ को सपोर्ट लोकुर कमेटी ने भी किया था। लोकुर कमेटी ने 1965 में अपनी रिपोर्ट के अंदर ऑलरेडी रिकमेंड कर दिया था कि देखो इनका इंक्लूजन किया जाना चाहिए इस शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट में। ये बात क्लियर हो गई। तो इन दोनों ट्राइबल पीपल जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ इनका नाम याद रखना। लोकुर कम्युनिटी किस चीज़ से रिलेटेड है? ट्राइबल कम्युनिटी से रिलेटेड है, ध्यान रखना इस कमेटी का जो नाम है। फिर बात यह आती है कि इसके अलावा बिल ने एक और मांग करी है। ये मांग करी है कि देखो जो भी बहुत ज़्यादा कठिन नाम वाले जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं उनके जो नाम हैं वो बहुत अलग अलग हैं, तो उनके नाम का एक सिनोनियम रखना। क्योंकि हो क्या रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के अकॉर्डिंग बात करें तो कुछ ट्राइब हैं, जैसे कि सपोज़ यहाँ पर एक शेड्यूल ट्राइब है और सपोज़ यहाँ पर इस शेड्यूल ट्राइब का नाम एबीसी जो भी है, ये बेसिकली सारे के सारे शेड्यूल ट्राइब के अंदर आते हैं, लेकिन नाम थोड़ा सा कठिन है, जिसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी सारे लोग जो कि इस ट्राइब से बिलोंग करते हैं वो इसका प्रोनाउंसिएशन सही नहीं कर पाते या इसकी स्पेलिंग सही नहीं बता पाते। तो इससे होता यहाँ पर यह है कि ये लोग इन शेड्यूल ट्राइब वाली लिस्ट के अंदर नहीं आते और इसका बेनिफिट नहीं ले पाते। तो ये बोला गया जो भी कठिन कठिन नाम है वहाँ पे क्या किया जाए, एक अल्टे एक उसका सिनोनियम जो है वो प्रोवाइड करवाया जाए, एक दूसरा नाम प्रोवाइड करवाया जाए, ताकि यहाँ पर वो लोग उसको आसानी से प्रोनाउंस कर सके, उसकी स्पेलिंग बता सकें, ताकि यहाँ पर उन लोगों को भी क्या किया जा सके, इस शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में ऐड किया जा सके। बात क्लियर हो गई। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये बिल की मांग की है कुछ चेंजेस करने के लिए, ये बात क्लियर हो गई। अब बात आती है कि what is the exactly process of inclusion in scheduled tribe list. आखिरकार क्या प्रोसेस है, क्योंकि ये मांग कर रहे हैं कि हमें शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में ऐड कर दिया जाए, तो होता क्या है, कैसे होगा ये काम, कैसे होगा, पूरा का पीछे का प्रोसेस क्या है, ये आपने समझना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ देखो करना क्या पड़ेगा इस प्रोसेस के अंदर। सबसे पहली चीज़ ये आती है कि हमारी जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो केंद्र सरकार है, जैसे अभी तमिलनाडु की बात करी हमने, कर्नाटका की बात करी, देन उसके बाद में हम लोगों ने छत्तीसगढ़ की बात करी, then Uttar Pradesh sorry Himachal Pradesh की बात करी। तो इन राज्य सरकारों को क्या करना पड़ेगा, एक रिकमेंडेशन देना होगा, है ना। तो राज्य सरकारों की साइड से रिकमेंडेशन आएगा, उसको भेजा जाएगा हमारी ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री के पास में, फिर वो इस चीज़ को देखेंगे और वो इस चीज़ को रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के पास में भेजेंगे अप्रूवल के लिए। फिर इसके अलावा यहाँ पे एनसीएसटी से भी अप्रूवल चाहिए होगा, यानी शेड्यूल्ड ट्राइब्स के इनके इनके जो शेड्यूल्ड ट्राइब के राइट्स होते हैं ना, इनके हकों को प्रोटेक्शन देने के लिए एक बॉडी बनाई गई है, national commission for scheduled tribe. तो जो एनसीएसटी है इससे अप्रूवल लेना होगा और फिर अप्रूवल लेने के बाद में इस लिस्ट को कैबिनेट के पास में भेजना होगा फाइनल डिसीजन के लिए। देन फाइनल डिसीजन के बाद यहाँ पर क्या होगा, जो प्रेसिडेंट है वो अपना अप्रूवल देंगे। तो फाइनल डिसीजन यहाँ पर जो एक तैयार रहेगा वो प्रेसिडेंट के हाथ में होगा। और ये सारी बातें जो प्रेसिडेंट के पास में जब फाइनल डिसीजन आता है ना, तो उसके बारे में ऑलरेडी हमारे संविधान में आर्टिकल 342 के अंदर मेंशन्ड है। तो किसी भी कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब के अंदर इस प्रकार से ऐड किया जाता है, लेकिन पूरा प्रोसेस तभी होगा जब हमारे प्रेसिडेंट लास्ट में साइन कर देंगे या प्रेसिडेंट अपना अप्रूवल देंगे। और उसके लिए करना क्या होगा, उसके लिए जो हमारे पास में पुराना वाला एक्ट है कॉन्स्टिट्यूशनल शेड्यूल ट्राइब ऑर्डर 1950, इसके अंदर चेंजेस कर रहे होंगे, इसके अंदर अमेंडमेंट भी कर रहे होंगे कि अमेंडमेंट करके आप कह सकते हो कि हाँ इन इन ट्राइब्स को हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। तो ये काम करने के बाद ही शेड्यूल ट्राइब को इस पर्टिकुलर लिस्ट के अंदर ऐड किया जा सकता है। बात क्लियर हो गई है ना। स्टेट से ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री, फिर उसके बाद में यहाँ पर रजिस्ट्रार जनरल के पास में अप्रूवल, एनसीएसटी का अप्रूवल, फिर कैबिनेट के पास में, फिर फाइनल डिसीजन हमारे प्रेसिडेंट के पास में। बात क्लियर हो गई। अब शेड्यूल ट्राइब्स को लेकर हमारे संविधान में क्या क्या प्रोविजंस है, कहाँ कहाँ पर प्रोविजंस है, ये आपने पता होना चाहिए। देखो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, जो हमारा संविधान है ना, वो बेसिकली शेड्यूल ट्राइब्स को लेकर ज़्यादा क्राइटेरिया डिफाइन करता नहीं है। हमारे पास में जो पुरानी वाली जनगणना है, सेंसस जो है 1931 वाला, इसके अकॉर्डिंग बात करें तो शेड्यूल ट्राइब को अलग से नाम दिया गया है, बैकवर्ड ट्राइब्स का नाम दिया गया है, या कुछ ऐसी ट्राइब्स जो कि एक्सक्लूडेड और पार्शियली एक्सक्लूडेड एरियाज में रह रहे हैं, कुछ ऐसे एरिया जो कि बहुत ज़्यादा पिछड़े हैं।
है ना। उसके बाद में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है 1935 वाला, इसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग बात करें तो पहली बार शेड्यूल्ड ट्राइब्स का जो रिप्रेजेंटेटिव है वो प्रोविंशियल असेंबलीज के अंदर लेकर आया गया। पहली बार यहाँ पर मांग की गई कि जो बैकवर्ड ट्राइब्स है ना, जो बैकवर्ड ट्राइब्स हैं इनमें से कोई एक व्यक्ति निकल कर आना चाहिए प्रोविंशियल असेंबलीज में, ताकि इन लोगों के हकों के लिए बात कर सके, है ना। तो फिर उसके बाद में यहाँ पे क्या होता है, संविधान के अंदर शेड्यूल्ड ट्राइब को लेकर जो प्रोविजंस है वो आने लगते हैं। आर्टिकल 366 क्लॉज 25, 366 का जो क्लॉज 25 है आप इसको देखोगे तो ये बात करता है किस चीज़ के बारे में, ये बात करता है प्रोसेस के बारे में शेड्यूल्ड ट्राइब्स को डिफाइन करने के लेकर, ठीक है ना। तो शेड्यूल्ड ट्राइब्स मतलब मैंने आपको बता दिया कुछ ट्राइब और ट्राइबल कम्युनिटीज़ जो कि अलग अलग हिस्से में रह रही हैं, और आर्टिकल 342 के तहत जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं वो ये सारा काम करते हैं। मैंने अभी आपको ऑलरेडी बता दिया था, प्रेसिडेंट का एसेंट मिलता है जिसके बेसिस पर यहाँ पर उनको शेड्यूल्ड ट्राइब्स का दर्जा दिया जाता है, इस लिस्ट में ऐड किया जाता है। तो आर्टिकल 342 क्लॉज 1 के अंदर मैंने आपको बता दिया जो प्रेसिडेंट हैं, है ना, तो प्रेसिडेंट क्या करेंगे, पहले तो गवर्नर के साथ में बातचीत करेंगे, अगर स्टेट है तो गवर्नर के साथ में बातचीत की जाएगी, स्टेट यूनियन टेरिटरी की अगर हम लोग बात करें तो गवर्नर के साथ में बातचीत की जाएगी, उसके बेसिस पर यहाँ पर किसी भी ट्राइबल कम्युनिटी को, ट्राइब को, किसी भी ग्रुप को वो शेड्यूल ट्राइब की तरह स्पेसिफाई कर सकते हैं। ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, ये पॉइंट रिपीट हो चुका है। अब बात आती है पांचवें शेड्यूल की। तो पांचवें शेड्यूल के अंदर भी आपको शेड्यूल्ड एरियाज को लेकर कुछ प्रोविजंस देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि देखो जो भी हमारा हमारा एडमिनिस्ट्रेशन होता है और शेड्यूल्ड एरिया के अंदर जो भी यहाँ पर कंट्रोल होता है ना, और ये बात करता है, ये जो फिफ्थ शेड्यूल है वो क्या बात करता है, जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स और शेड्यूल्ड एरियाज वाले जो लोग आपको देखने को जो मिलेंगे ना, उनका जो भी एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल होता है उसके बारे में ये बातचीत करती हैं। और इस मतलब इसमें छठे शेड्यूल को एक्सक्लूड किया गया है। बहुत सारे ऐसे राज्य भी हैं जो कि छठे शेड्यूल के अंदर आते हैं। देखो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ATMM करके ध्यान रखना है, चार राज्य हैं जिनको छठे शेड्यूल में कवर किया गया है। सिक्स शेड्यूल के अंदर कवर करने का मतलब है इनके पास में ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, अपना खुद का काउंसिल अपने हिसाब से लॉज वगैरह यहाँ पर बना सकते हैं। ऐसा फिफ्थ शेड्यूल में आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पर आपने ध्यान में रखनी है। तो फिफ्थ शेड्यूल में जो छठे शेड्यूल वाले राज्य हैं उनको छोड़कर बाकी सब चीज़ें यहाँ पर आ रही हैं। छठे शेड्यूल में ये चार राज्य आपको देखने को मिलेंगे, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं। बाकी शेड्यूल ट्राइब्स के लिए कुछ स्टैचुरी प्रोविजंस हैं, यानी अलग अलग प्रकार के काम करे गए हैं, जैसे protection of civil rights act 1955, untouchability के अगेंस्ट में इसको लेकर आया गया। Then scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities, यानी इनके ऊपर जो अत्याचार हो रहा है उसको रोकने के लिए एक एक्ट लेकर आया गया। फिर उसके बाद में इनके पास में पंचायत की पावर्स बढ़ाई जाएँ, पंचायत वाली जो पावर्स है जो गांव के लेवल पर होती है ना, इन शेड्यूल्ड एरियाज के अंदर पहुंचाई जाएँ, तो उसके लिए पेसा एक्ट को लेकर आया गया। इसको हम बोलते हैं provisions of panchayat extension to the scheduled area act 1996। फिर scheduled tribe and other traditional forest dwellers, जो भी जंगल में रहने वाले लोग हैं, हमारी ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, इनके जो फॉरेस्ट राइट्स हैं उनके हकों के बारे में बातचीत करता है ये एक्ट 2006 का। तो इस प्रकार से कुछ और प्रोविजंस भी शेड्यूल्ड ट्राइब्स को लेकर आए गए थे। बात क्लियर हो गई। तो क्या मांग है, कैसे लिस्ट में ऐड करते हैं, ये बात आपने ज़रूर से ध्यान में रखनी है। अब दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, यूपीएससी ने पूछे थे साल 2022 में, यानी अब की बार के प्रीलिम्स में ही एक सवाल पूछा गया था।
सवाल क्या था कि मान लो एक पर्टिकुलर एरिया है जिसको हम लोग हमारे संविधान के पांचवें शेड्यूल में लेकर आ जाते हैं, तो इससे यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन ए, इससे यहाँ पर क्या हम लोग जो ट्रांसफ़र ऑफ लैंड है of tribal people to non tribal people इसको रोक सकेंगे, या ऑप्शन बी ये कहीं ना कहीं एक लोकल सेल्फ गवर्निंग बॉडी देगा उस एरिया में, या फिर ऑप्शन नंबर सी कि ये एक एरिया को यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट कर देगा, या फिर ऑप्शन नंबर डी ये जो स्टेट है जैसे कुछ एरियाज हैं इनको ये स्पेशल कैटेगरी का स्टेट का स्पेशल कैटेगरी का स्टेट डिक्लेयर कर देगा। तो ऐसा तो हमने कुछ नहीं पढ़ा ना, यहाँ हम लोगों ने यहाँ पर डी वाला से कुछ पढ़ा ना, हमने ये पढ़ा कि यूनियन टेरिटरी में उसको बदल देगा, ना हमने ये पढ़ा कि ये लोकल सेल्फ गवर्निंग पावर देगा। लोकल सेल्फ गवर्निंग पावर तो छठे शेड्यूल में मिलेगी, यहाँ पर बात की गई है पाँचवें शेड्यूल की, तो बचता है option number A. Option number A हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो option number A fifth schedule क्या बात करता है, ये बेसिकली यहाँ पर प्रिवेंट करता है जो भी यहाँ पे हमारा ट्राइबल पीपल की ज़मीन है ना उसको नॉन ट्राइबल पीपल को ट्रांसफ़र करने से रोकने में मदद करता है पांचवा शेड्यूल। ये आपने ध्यान में रखना है, हमारे ट्राइबल पीपल के ज़मीनों को लेकर उनको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है। फिर एक सवाल पूछा गया था 2019 में, यहाँ पे क्या पूछा गया कि हमारे संविधान में, भारतीय संविधान में कौन से शेड्यूल में, मतलब वही चीज़ आपको देखने को मिलेगी, मतलब एक सवाल को घुमा फिरा के दोबारा पूछा गया। 2019 में बिल्कुल सेम क्वेश्चन है और 2022 में वही सेम क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग है। यहाँ पर भी बात आती है वही फिफ्थ शेड्यूल के बारे में, ठीक है ना, कि हमारे भारतीय संविधान में कौन से शेड्यूल में जो ट्राइबल लैंड है इसको यहाँ पर अगर हम ट्रांसफ़र करते हैं प्राइवेट पार्टीज़ के पास में तो ये मतलब नल एंड वॉइड घोषित कर दिया जाएगा। तो बेसिकली वो पांचवें शेड्यूल के अंदर देखने को मिलता है। तो फिफ्थ शेड्यूल के अंदर हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। बात क्लियर हो गई ना? तो ये आप देख पा रहे होंगे एक ही क्वेश्चन को दो बार किस प्रकार से घुमा कर दिया गया। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पे हम पहले डिस्कस करेंगे इस वाले आर्टिकल को, फिर बाद में दूसरे आर्टिकल पर चलेंगे। बात की जा रही है national telemedicine service of India के बारे में, यानी ई संजीवनी के बारे में। तो national telemedicine service of India e Sanjeevani की जब हम बात करते हैं तो रिसेंटली इन्होंने क्या किया, आठ करोड़ टेली कंसल्टेशंस को यहाँ पर अचीव कर लिया है। तो इस वजह से ये न्यूज़ में है। तो आठ करोड़ के आसपास टेली कंसल्टेशंस यहाँ पर देखने को मिलेंगे। यानी कि देखो सिंपल सा मैं आपको बात बताऊं कि आप डॉक्टर के साथ में कैसे कांटेक्ट कर पाओगे, वीडियो कॉल के माध्यम से कांटेक्ट कर पाओगे, यानी डॉक्टर के पास आपको फिजिकली जाने की जरूरत नहीं, आप ऑनलाइन वे में कांटेक्ट कर कर अपने आप को ठीक कर सकते हो। इस बेसिस को हम लोगों ने ई संजीवनी का नाम दिया है। तो ये क्या है, तो एक national doctor to doctor telemedicine service भी आपको ये देखने को मिल जाती है, जहां पर क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं कि एक ऑल्टरनेटिव, जैसे कि एक तो होता है फिजिकली वहाँ पर जाना, उस प्लेटफॉर्म पर जाना, फिजिकली वहाँ पर डॉक्टर के पास जाना, एक है कि आप ऑनलाइन वे में यहाँ पे सारा का सारा काम कर सको। तो ई संजीवनी हमारे Ayushman Bharat digital health mission का ही हिस्सा है, ये बात आपने यहाँ पर ध्यान में रखनी है।
तो टेलीमेडिसिन क्या होता है पहले इसको समझते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो टेलीमेडिसिन है basically delivery of health care service by using information and communication technology for the exchange of information for diagnostic treatment and prevention of disease. यानी कि मैंने आपको बताया कि जो ये टेलीमेडिसिन है इससे क्या होगा, सारी की सारी जो हेल्थ केयर सर्विसेज हैं वो आपको दी जाएंगी, लेकिन यहाँ पे क्या इस्तेमाल किया जाएगा, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल किया जाएगा, ऑनलाइन वे में सारा काम किया जाएगा, ठीक है ना। ऑनलाइन वे में आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इससे क्या होगा, जो वन टू वन इंटरेक्शन होता है पेशेंट्स और डॉक्टर्स के बीच में वो यहाँ पर नहीं होगा, इससे कोई डिजीज़ नहीं फैलेंगी और आराम से यहाँ पर इन चीज़ों को आगे बढ़ावा दिया जा सकता है इस टेलीमेडिसिन के तहत। अब ऐसे ही यहाँ पर ई संजीवनी है, तो ई संजीवनी भी बेसिकली एक टेलीमेडिसिन का काम करता है। अब ये कैसे करना होता है, देखो आगे यहाँ पे प्रोसेस दिया गया है। पहले आपको क्या करना है, जो ई संजीवनी है ना, इसको यहाँ पर इसका जो ऐप है बेसिकली वो डाउनलोड करना है। इस स्टेप वन में क्या करना है कि अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाना है, है ना। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद में अपना जो मोबाइल नंबर है उसके अंदर ओटीपी आएगा, जो ओटीपी के तहत यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है उसको वेरीफाई करवाना है, अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है, एक टोकन के लिए रिक्वेस्ट करना है। फिर उसके बाद में अपना जो भी हेल्थ रिकॉर्ड्स है, अगर कभी बीमार पड़े हो, क्या क्या बीमारी हैं वो यहाँ पे अपलोड कर देनी, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर आपको एक पेशेंट आईडी मिलेगी, है ना। फिर यहाँ पर आपको एक टोकन मिलेगा आपके एसएमएस के ऊपर। फिर स्टेप टू के अंदर लॉगिन करना है, फिर उसके बाद में एसएमएस का वेट करना है लॉगिन करते हुए। फिर यहाँ पे आप कह सकते हो कि लॉगिन हो जाएगी आपकी आईडी से। फिर स्टेप थ्री के अंदर क्या होगा, आपको यहाँ पर एक वर्चुअल वेटिंग रूम मिलेगा, यानी कि वर्चुअली ऑनलाइन वे में आप थोड़ा सा वेटिंग लिस्ट में होंगे कि आपका नंबर अब आएगा, आप ऐसे ऑनलाइन उस चीज़ को देख रहे होंगे। अब क्या होगा, कॉल नाउ का बटन आएगा, कॉल नाउ बटन यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा और उससे एक वीडियो कॉल स्टार्ट हो जाएगी। उसके बेसिस पर आप डॉक्टर्स का साथ में कंसल्ट कर पाओगे, ठीक है ना। तो जो डॉक्टर है वो यहाँ पर आपको दिखेगा, आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन देगा, आप उससे यहाँ पर जो भी प्रिस्क्रिप्शन वगैरह वो ले सकते हो। तो ये सारा का सारा काम ई संजीवनी के तहत होता है। तो आज के समय पर बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पर यह प्लेटफॉर्म बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है। दस राज्य ऐसे देखने को मिलेंगे जहाँ पर इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जा रहा है। आंध्र प्रदेश हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, कर्नाटका, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, गुजरात, यहाँ पे आज के समय पर इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जा रहा है। और ऐसे ही हमारे पास में अलग अलग प्रोग्राम्स भी हैं, जैसे Ayushman Bharat health and wellness centre करके यहाँ पर एक प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा। इसका काम भी यही है कि देखो जो गांव वाले एरिया हैं, शहर वाले एरिया हैं, खासकर गांव वाले एरिया में प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं पहुंच पाती हैं, तो बेसिकली वहां पर भी इस प्रकार से एक डिजिटल हेल्थ को पहुंचाया जा सके। तो ये फोकस हमारा इसके तहत रहता है और ये मॉडल सक्सेसफुली लागू हो चुका है, बहुत सारे एरिया में बढ़ चुका है। आज के समय पर बहुत सारे लोग अपने आप को रजिस्टर करवा चुके हैं, आप ऐसा कह सकते हो। ऐसे आपको ये ई संजीवनी देखने को मिलेगा जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बताया। जो ये ई संजीवनी वाला पोर्टल आपको देखने को मिल रहा है ना, यहाँ पर ऑलरेडी बहुत सारे स्पेशलिस्ट जो हैं, डॉक्टर्स जो हैं, हेल्थ वर्कर्स जो हैं वो ऑलरेडी हैं। लगभग यहाँ पर बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो कि हर रोज़ अपने आप को चेकअप करवाते हैं, अपने आप को मतलब अपनी जो हेल्थ है ना उस कंडीशन को दिखाते हैं। तो लगभग 4.34 लाख के आसपास पेशेंट जो है ना उनकी हर साल की सर्विंग आपको ये देखने को मिलती है। तो ये अपने आप में एक रिकॉर्ड दर्ज कर रहा है। इस वजह से आप कह सकते हो कि जो टेलीमेडिसिन का कॉन्सेप्ट है वो आज के समय पर जा रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, क्योंकि इससे टाइम बच रहा है। पहली बात, यहाँ पे आपको ट्रैवलिंग करनी पड़ रही है हॉस्पिटल तक, तो वहाँ पे काफ़ी सारा समय भी जा रहा है, आपका ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट भी जा रहा है, वो सब बच रहा है। तो समय भी बच रहा है, कॉस्ट भी बच रही है। प्लस ई प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप यहाँ पे क्या कर पा रहे हो, तो जो डिजिटल इंडिया है उसको आगे आप प्रमोट कर पा रहे हो। और जैसे कि बहुत सारी जो बीमारियाँ होती हैं जो कि फैल रही हैं उससे आप बच सकते हो। तो ये काम यहाँ पर कहीं ना कहीं मददगार रहने वाला है, ऐसा आप कह सकते हो। अब होता क्या है कि ऐसे ही सवाल बन जाते हैं कभी कभी। ये लेटेस्ट सवाल है, साल 2022 का यहाँ पर सवाल है, यानी इस बार प्रीलिम्स में पूछा गया था। सवाल क्या था, with reference to Ayushman Bharat mission. तो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन जो है ना, इसके रेफरेंस में आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है ये एक प्राइवेट पब्लिक हॉस्पिटल है, प्राइवेट पब्लिक हॉस्पिटल को भी ये पर्टिकुलर जो मिशन है इसको अडॉप्ट करना है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इसका एम क्या है, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का, सभी लोगों को यहाँ पर, सभी लोगों की जो हेल्थ है उसका ध्यान रखा जा सके, हर एक व्यक्ति जो है भारत का वो इसका हिस्सा बन सके और उसको बनना भी चाहिए। तीसरा यहाँ पर मेंशन करता है it has seamless portability across the country, यानी कि आप आराम से यहाँ पे पूरे देश भर में ये फैसिलिटी ले सकते हो। तो क्या है, वैसे तो तीनों ही लग रहे हैं क्योंकि तीनों ही कहीं ना कहीं डिजिटल मिशन से लिंक करते हुए नजर आ रहे हैं, सभी लोगों को कवर किया जा रहा है, है ना। तो इस वजह से यहाँ पर जब आप ऑप्शंस को देखते हो तो इसमें एक ऑप्शन डी है वन टू थ्री वाला, तो डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तीनों के तीनों options Ayushman Bharat digital mission के तहत बिल्कुल सही हैं। बात क्लियर हो गई। तो ये एक छोटा सा आर्टिकल था। फिर उसके बाद में एक और आर्टिकल है जो कि एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या बात की जा रही है, तीन हिमालयन मेडिसिनल जो प्लांट्स हैं ना उनको अभी आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर एंटर कर दिया गया है। तो अभी ये आर्टिकल वैसे मैंने द हिंदू के अंदर आपके साथ में डिस्कस किया था, लेकिन अभी Indian Express के अंदर काफ़ी डिटेलिंग इन्फॉर्मेशन आई हैं, तो उसको मैं यहाँ पर आपको लिखित में प्रोवाइड करवा रहा हूँ। ये आर्टिकल आपको directly GS paper number three environment में हेल्प करेगा, तो आपको इसके बारे में ज़रूर से पढ़ना चाहिए। तो हुआ क्या, तो तीन मेडिसिनल प्लांट्स हैं, तीन ऐसे प्लांट्स की प्रजातियां देखने को मिलती हैं जिनमें बीमारों को ठीक करने की शक्तियां हैं, दवाइयों की तरह हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हुआ क्या, इनको आईयूसीएन के रेड लिस्ट में डाल दिया गया। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में डालने का मकसद है कि इनको एक सुरक्षा देने के बारे में अभी के समय पर चर्चा की जा रही है। क्यों? क्योंकि ये प्लांट्स की प्रजातियां लगातार खतरे में हैं। तो वो जो तीन प्लांट्स की प्रजातियां हैं वो कौन कौन सी हैं, तो पहला है मेजोट्रोपिस पैलिटा, दूसरा है फ्रिटिलेरिया सेरोसा, देन है डैक्टिलोर्जिया हैटेग्रिया। तो ये तीन प्रकार की प्रजातियां आपको देखने को मिलती हैं मेडिसिनल प्लांट्स की। हुआ क्या, इनको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में डाला गया। क्यों डाला गया? कहीं ना कहीं पेड़ों की कटाई हो रही है उसका असर इनके ऊपर पड़ रहा है, जंगलों में आग लग रही है उसका असर पड़ रहा है, इलीगल तरीके से व्यापार हो रहा है इनका, क्लाइमेट चेंज यानी गर्मी लगातार बढ़ रही है उसकी वजह से इनके ऊपर एक खतरा बढ़ता जा रहा है। तो इन कारणों की वजह से इनकी संख्याएं लगातार कम हो रही हैं। तो इनको एक सुरक्षा दी जाए, एक प्रोटेक्शन दी जाए, जिस वजह से यहाँ पर इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया।
बात क्लियर कर दी, यानी कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसको डाल दिया गया। अब इन तीनों ही पौधों के बारे में जो मैंने बताया है ना, इनके बारे में कुछ डिटेलिंग्स मैं आपको दे रहा हूँ, ये आपने ज़रूर से याद रखनी है। सबसे पहले बात करेंगे मीजोट्रोपिस पेलिटा के बारे में। चलो इसके बारे में बात करते हैं। इसको हम लोग पतवा के नाम से भी जानते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर ये ज़्यादातर ये वाला जो पौधा है ना, ये उत्तराखंड के अंदर ही देखने को मिलेगा। अब आईयूसीएन में क्या किया गया, आईयूसीएन में बेसिकली इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला गया, यानी कि ये जो प्रजाति है ना, ये बहुत ही ज़्यादा खतरे में है। इसको नहीं बचाया गया तो ये प्रजाति खत्म हो जाएगी। और खतरा किस चीज़ का है, लगातार पेड़ों की कटाई हो रही है उसका खतरा पहुंच रहा है इसको, जंगलों के अंदर आग लगी है उसका खतरा यहाँ पर इसको पहुंचा है। तो ये बात आपने समझी। दूसरा यहाँ पे बात करेंगे इसके इंपॉर्टेंस की, सिग्निफिकेंस की। देखो इस पौधे का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। इस पौधे का हम इस्तेमाल कर सकते हैं एंटीऑक्सीडेंट्स के लिए, है ना, या फिर जो दवाइयों वाली इंडस्ट्रीज़ है वहाँ पर दवाइयों के अंदर भी इन प्लांट्स का इस्तेमाल किया जाता है। जो नंबर टू वाला पौधा है वो है फ्रीटेलेरिया सिरोसा। इसको हम लोग हिमालयन फ्रिटिलेरिया के नाम से भी जानते हैं और ये इसको आईयूसीएन के वल्नरेबल कैटेगरी में डाला है। इससे पहले वाला जो पौधा है इसको आईयूसीएन की क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया, इसको वल्नरेबल कैटेगरी में, कि इसकी संख्या थोड़ी बहुत तो है लेकिन यहाँ पर उसको भी बचाने की वैसे आवश्यकता है, ज़रूर से आवश्यकता है। अब होता क्या है कि चाइना में जो ये वाला प्लांट है ना, दूसरा वाला, इसको बहुत तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, खासकर लंग्स की जो डिजीज़ है उसको ठीक करने में, निमोनिया को ठीक करने में। ये जो प्लांट है इसके अंदर में अपने आप में ही बहुत सारी पावरफुल चीज़ें देखने को मिलती हैं जो कि कहीं ना कहीं बहुत लंबे समय से, जिसकी वजह से जो चाइनीज़ मेडिसिन है उनके अंदर इनका इस्तेमाल किया जा रहा है। फिर बात आती है डैक्टिलोरिजिया हैटिग्रिया की। तो इसको हम लोग कॉमनली सालम पंजा के नाम से भी जानते हैं, सलम पंजा। तो ये क्या है, ये वाली जो स्पीशी है ना, ये कहाँ कहाँ पर देखने को मिलती है, जो हिंदुकुश की पहाड़ियाँ हैं, हिमालयन रेंजेस है, अफगानिस्तान, भूटान, चाइना, इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, इन सभी एरियाज़ के अंदर ये जो सलम पंजा है यानी कि डैक्टिलोरिजा वाला पौधा है ये पाया जाता है। और इसको आईयूसीएन की लिस्ट में एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है। पहले वाले पौधे को क्रिटिकली इंडेंजर्ड, दूसरे वाले को वल्नरेबल, तीसरे वाले को एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया गया। इसको क्या नुकसान पहुंच रहा है, अगेन इसका भी यहाँ पर संख्या कम हो रही है डिफॉरेस्टेशन की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से। जो ये वाला प्लांट है इसका हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं आयुर्वेदा के अंदर में, सिद्ध के अंदर में, यूनानी के अंदर में भी यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। खासकर जो गैस वाली प्रॉब्लम है, लीवर की प्रॉब्लम है, सॉरी फीवर की प्रॉब्लम है, कफ की प्रॉब्लम है और स्टमक की प्रॉब्लम है, तो उन प्रॉब्लम्स को ठीक करने में इस वाले प्लांट का इस्तेमाल किया जाता है। बात क्लियर हो गई। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। आज मैंने ज़्यादातर सोर्सेस आपको दिखाने की कोशिश करी है, हालांकि लास्ट वाले आर्टिकल में मैंने सोर्स नहीं लगा पाया हूँ, कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम ध्यान रखूँगा, सारे ही आर्टिकल्स के जो भी सोर्सेस होंगे वो मैं लगाने की कोशिश करूँगा। आई होप गाइज आप सभी लोग को सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। एक मतलब छोटे से टाइम के अंदर आपने कुछ पढ़ा है डेफिनेटली, जो कि आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। नाउ इसके साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।